मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा शुक्रवार को लोकसभा चुनाव के प्रचार रण में उतरे। मुख्यमंत्री ने बाड़मेर के आदर्श स्टेडियम में यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उपस्थिति में बीजेपी प्रत्याशी कैलाश चौधरी के समर्थन में आयोजित चुनावी सभा को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में पिछले एक दशक से देश में स्वास्थ्य, सड़क, आधारभूत ढांचे से लेकर रक्षा एवं विज्ञान के क्षेत्र में अतुलनीय विकास हुआ है। स्वास्थ्य के क्षेत्र में देश के 15 नए एम्स की स्थापना के साथ 300 नए मेडिकल कॉलेज खोले गए हैं, जिसमें राजस्थान में 23 नए मेडिकल कॉलेज स्थापित किए गए। रक्षा के क्षेत्र में भारत आत्मनिर्भर देश बनता जा रहा है एवं रक्षा उपकरणों का उत्पादन अब भारत में ही होने लगा है। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री हर वर्ग की समस्या के समाधान के लिए तत्पर रहते हैं। शिल्पकारों, कारीगरों एवं ओबीसी जातियों को संबल प्रदान करने के लिए प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना शुरू की है। आधारभूत ढांचे के विकास के आधार पर सीमावर्ती क्षेत्रों में भी बिजली सड़क की सुविधा उपलब्ध हो रही है। शर्मा ने कहा कि हमारी डबल इंजन की सरकार ने नब्बे दिन में अल्प समय में संकल्प पत्र के 45 प्रतिशत वादे पूरे कर लिए हैं। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री ने राजस्थान के पानी की समस्या को गंभीरता से लिया। मुख्यमंत्री ने एआरसीपी एवं यमुना जल समझौते के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार व्यक्त किया। शर्मा ने श्रीगंगानगर के सूरतगढ़ में बीजेपी प्रत्याशी प्रियंका बैलान के समर्थन में विजय शंखनाद रैली को संबोधित करते हुए कहा कि 2014 से पहले भ्रष्टाचार के साय में डूबा हुआ था, आतंक के साय में लोग जीने को मजबूर थे, देश तुष्टीकरण के आधार पर चल रहा था। सबसे अधिक शासन करने वाली कांग्रेस पार्टी ने गरीब और किसान से कोई नाता नहीं रखा। 2014 के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गरीब योजनाएं चलाई, गरीब कल्याण का कार्य किया, देश की सीमाओं को सुरक्षित बनाया। मोदी प्रधानमंत्री ने दुनिया में देश का नाम रोशन किया। देश में 25 करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से ऊपर उठाया गया। मोदी ने गरीबों के बैंकों में खाते खुलवाकर उनको मिलने वाली सुविधाएं सीधे उनके खाते में पहुंचाई। उन्होंने कहा कि प्रदेश में युवाओं के सपनों के साथ खिलवाड़ वाले पेपर लीक माफियाओं के खिलाफ हमने सख्त कार्रवाई की है। प्रदेश में अपराध पर लगाम लगाने के लिए एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स का गठन किया। शर्मा ने अब की बार 400 पार का नारा देते हुए कहा कि श्री गंगानगर लोकसभा प्रत्याशी प्रियंका बैलान को अधिक से अधिक मतों से विजय बनाने की अपील की है। इस अवसर पर बीजेपी के वरिष्ठ नेता एवं आमजन मौजूद रहे।